एक मा के लिए उसका बच्चा भगवान का दिया सबसे खुब सूरत गिफ्ट होता है। बच्चा चाहे जैसा भी हो, जन्म देने वाली मा उसे दुनिया की हर तकलीफ से बचाने में आगे रहती है। हलांकि एक मा का दिल तब सबसे ज्यादा बुरी तरह से तूट जाता है, जब उसकी संतान को भगवान एक अजीव गरीब बिमारी या तकलीफ के साथ दर्थी पर भीज़ देते हैं। हर प्रिग्नेंट औरत ये चाहती है कि उसका बच्चा हेल्दी और बिमारी या किसी विकार से मुक्त हो। अला कि हर बार ऐसा नहीं होता, कुछ बच्चे ऐसे बर्थ डिफेक्ट के साथ पैदा होते हैं, जिनकी दिक्कतों को समझने में एक बार को तो डॉक्टर भी ना कम्याब हो जाते हैं। अब ऐसा ही एक मामला इन दिनों सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहा है। देसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफी तेजी से वाइरल हो रहा है, जिसमें एक बच्चा देखने को मिल रहा है, जो इतनी अजीबो गरी बर्थ डिफेक्ट के साथ पैदा हुआ है, कि उसको देखने के बाद एक मा का दिल भी थम गया। वीडियो में देखा जा सकता है कि बच्चे के चेहरे से लेकर उसका पूरा शरीर सफेद बढ़ चुका है, ऐसा लग रहा है जैसे उसके स्किन सिमेंट से बनी, बच्चे के बाड़ी पर कई सारे क्रैक्स भी नज़र आ रहा है, उसकी आखे और मू लाल है जबकि पूरा ब पड़ गए कि आखिर बच्चे के साथ हुआ क्या है, दसल बच्चे को हारले कुईन एक्थियोसिस नाम की एक जैनेटिक डिजीज है, ये बिमारी स्किन को बुरी तरह से अफेक्ट करती है, इस बिमारी से पीडित बच्चे समय से पहले पैदा हो जाते हैं, इनके शरीर के ज्यादतर हिस्सा मोटी और हाड स्किन से ढखा होता है, जिन में दरारे देखने को मिलती है, सबसे चौकाने और हैरान कर देने वाली बात ये है, कि इस बिमारी का कोई इलाज भी नहीं है